अरे भाई बग्गा मामा, क्या हो गया? तुम क्यों इस तरह से title चेंज कर रहे हो? So friends welcome to my channel कैसे हैं आप? I know आज मेरी थोड़ी वीडियो लेट हो गई है, लेकिन मैंने चला, चलो थोड़ा लेट ही सही, लेकिन वीडियो तो आती आएगी बिल्कुल। और मेरा नाम स्वाति है, मैं जर्मनी से हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। जो बग्गा मामा है, उसका वीडियो आया, अपने लिए आउटफुट देखने चंडीगढ़ जा रहा हूँ। अगर मैं आपको बताऊँ कि इस टाइम जितने भी ये भाई बहन हैं, तीनों के तीनों हाँ खूब title छाप रहे हैं और फिर टाइटल्स को चेंज कर रहे हैं। अब मैं आपको बताती हूँ, जिस तरह से बड़कन्नी ने title चेंज किया, कल जिज्जी ने जो title डाला था जिसमें वो कह रही थी ना, आज फाइनली मैं आपको कल परसों वाले वीडियो में बड़कन्नी ने डाला था कि फाइनली इनके खिलाफ मैंने बोला, उसको this is our home कर लिया। और जो स्टोरी वाला title था जो किसी के खिलाफ जिज्जी ने स्टेटस लगाया था, वो तो जिज्जी ने भाई हाइड ही कर दिया। उधर छुटकन्नी पे आओ, पहले एक से तो निपट लो, उसका भी जिज्जी ने चेंज कर लिया। आगे वाले टाइम पे मैंने बहुत सोच रखी है। अब अगर बग्गा मामा पे आए तो बग्गा मामा ने भी खूब सारे टाइटल्स बदले हैं, ठीक है? तो बग्गा मामा ने जो आज अभी ये title डाला है, इससे पहले क्या था कि हम अगले साल हम श्राद्ध करेंगे, है ना? तो इस title को चेंज करके बग्गा मामा ने कुछ अब इस प्रकार से title चेंज कर लिया है, जो लिखा है इसने, अपने लिए आउटफुट देखने चंडीगढ़ जा रहा हूँ। तो ये चल क्या रहा है? अगर आपको याद होगा, अंकुश ने title डाला था कि तुम्हारा भी श्राद्ध कर दिया, है ना? और वो किसका किया था वो भी आप लोगों को पता है। एक हेटर था जो कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है या सकती है, जो फेक आईडी से आके उनको लिख के गई थी। तो इन्होंने अंकुश यानी कि छोटे जिज्जा ने उसका भी श्राद्ध किया था। वो बहुत गंदा कमेंट था। अब ऑब्वियसली कोई भी बेटा अपनी माँ के लिए नहीं सुन सकता, जिसमें ये लिखा था कि अपनी मम्मी का भी श्राद्ध कर दे। तो डेफिनेटली फिर उनको अच्छा नहीं लगा, उन्होंने कहा चल तेरा भी श्राद्ध करता हूँ, ऊपर एक रोटी की जगह दो रोटी रखूंगा, है ना। सबके लिए नहीं था। यस, जो हेटर्स हैं, जो फेक आईडीज बना बना के आते हैं और इनको परेशान करते हैं। लेकिन अभी अगर हम बग्गे मामा की वीडियो की बात करें तो देखो, पहले भी शॉपिंग अकेले, आज भी जो ये गया है ये बेचारा अकेला, मतलब इसको हेल्प करने के लिए कोई घर पे नहीं होता क्या? कोई शॉपिंग के लिए क्यों नहीं जाता? ना इसकी मम्मी जाती है, ना इसकी बहनियाँ जाती है। हाँ, तो ये बेचारा अपनी ही अकेले ही शॉपिंग करी, लेकिन आज ना ही आंचल से मिला या आज अपने लेवल पे चंडीगढ़ गया था शॉपिंग करने। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी जो जिज्जी की ज्वेलरी की स्टोरी है, 2018 लिखा हुआ है, कोरोना बोला जा रहा है, 2018 में कोरोना हुआ ही नहीं था। क्या वाकई जिज्जी की गोल्ड की स्टोरी सच्ची है? जिसने नहीं देखी है मेरी वीडियो देख लेना, इससे पहले मैंने डाल दिया है। जिज्जी बहुत झूठ बोल रही हैं, कोरोना 2018 में आया ही नहीं था, 2019 के एंड में आया था। तो क्या जिज्जी ने वाकई अपनी ज्वेलरी बेची? क्या वाकई इनकी मम्मी ने जब इनको ज्वेलरी दी तो जीजी ने मना किया, वो सबके जवाब आपको उस वीडियो में मिल जाएँगे। ये कितने बड़े झूठे लोग हैं और कितने मतलब डेस्परेट हैं किसके लिए, डॉलर के लिए, कि हस्बैंड वाइफ की कंट्रोवर्सी में दोनों कूद गए भाई बहन, है ना, व्यूज़ व्यूज़ के लिए। वहाँ पे ससुराल पे एक लाख व्यूज़ आने लगे तो इसने बड़कन्नी ने सोचा चलो भाई मैं भी कुछ इस तरह के title डालूं और खूब डॉलर कमाऊं। अब अगर हम लोग इसकी बात करते हैं, आज जो बग्गे मामा की मॉर्निंग हुई है साढ़े सात बजे, गुड मॉर्निंग गाइस, आज मैं उठ चुका हूँ, ठीक है, और आज मैंने गर्म पानी पी लिया है। आज मैंने डिक टॉक्स वाटर नहीं बनाया है, मुझे समझ नहीं आया ये डिक टॉक्स वाटर कौन सा होता है गाइस। हम लोगों ने डिटॉक्स वाटर तो सुना है, ये डिक टॉक्स वाटर कौन सा होता है अगर आप लोगों को भी पता होगा तो मुझे बता दीजिएगा। खैर उसके बाद पीछे से ट्रेन की आवाज़ें, पहले तो ये बाहर का दिखा रहे थे, जो थोड़ा बहुत व्यू दिखाते हैं घर के बाहर का, वो दिखा रहे थे, और फिर ट्रेन की खूब तगड़ी आवाज़ आई तो कह रहे हमारी ट्रेन की आवाज़, जो ट्रेन आती है, ठीक है, ये वही ट्रेन है गाइस जिसको अंकुश को अपनी वीडियोस हाइड करने को बोला गया था कि ये हमारे हिमाचल की ही ट्रेन मानी जाएगी। हिमाचल से पंजाब दो घंटे का सर्कल कवर होता है, जैसे भी उन लोगों ने बताया था, अंकुश ने बताया था, लेकिन यहाँ पे कंटेंट भी इनको, ट्रेन को भी अपना ही कंटेंट बनाना है। खैर तो ट्रेन की आवाज़ आ रही है, हॉर्न बजा रही है ट्रेन, तो बग्गा मामा कह रहे हैं कि कोई ना कोई बीच में आ गया होगा, गाय भैंस या कोई भी आ जाता है तब ये इस तरह की ब्रेक मार मार के जाने वाली ट्रेन है। ऐसा नहीं कि मार के चली जाएगी, ब्रेक मार मार के जाती है ट्रेन। और फिर वो अपने घर का बता रहे हैं, ठीक है, घर का दिखा रहे हैं। और ट्रेन की बात करते करते डिकटॉक्स वाटर नहीं बनाया, फिर अपनी प्लांट्स वगैरह दिखा रहे हैं, करेले जैसे हमेशा से दिखाते हैं कि अपने ही घर से अगर आप करेले तोड़ो, अपने ही घर से ऑर्गेनिक सब्जियां तोड़ो, जैसे बैंगन है, बैंगन भी इसकी मम्मी ने आज, मम्मी है, मम्मी जी एक अलग अवतार में दिखी, मम्मी ने आज सर पे कपड़ा बांध रखा था, तो वो मम्मी जी ने बोला कि दो बैंगन भी तोड़ ला, वो करेले तोड़ के लाया तो उसकी मम्मी ने बोला कि दो बैंगन भी तोड़ ला, तो बैंगन तोड़ के लाई है। तो वो कह रही थी कि कह रहा था बग्गा मामा कि आप लोग भी अपने ऑर्गेनिक गार्डन से जब सब्जियां तोड़ेंगे आप भी भरपूर मात्रा में एंजॉय कर पाएंगे। वहाँ से सब्जियां तोड़ के मम्मी को दी जाती हैं, मम्मी सब्जियां बैठ के तोड़ रही हैं, मतलब काट रही हैं। और छुटकन्नी जिज्जी कह रही थी ये तो गंदे से गंदे, उनको मतलब अलग से बास्केट में रख, तो कह रहे ये मम्मी खाएंगी, मम्मी के लिए मैंने तोड़े हैं। फिर बग्गा मामा ने बीच में बोला कि भाई आज, पहले उसने बताया कि जो इसने श्राद्ध से रिलेटेड title डाला था कि यस इस बार हमारे हमारे घर में भी नहीं होंगे श्राद्ध और ना ताया जी के श्राद्ध होंगे, ठीक है, क्योंकि हमारे घर में इस बार खुशी का माहौल है। अरे खुशी का माहौल है ना, बग्गे की शादी हो रही है, हाँ, तो बग्गे की शादी की वजह से इस बार ना ताऊ जी क्या ना हमारा श्राद्ध हम लोग करेंगे अगले साल। तो इसीलिए मम्मी बाहर जाके गाय को रोटी देकर आ रही थी और कह रहा था शब, इस साल शुभ है तो इसलिए <clears throat> श्राद्ध नहीं किए जाएंगे। यही title लगा के फिर इसने चेंज कर दिया क्योंकि व्यूज़ आ नहीं रहे थे, लोग घास डाल नहीं रहे थे, तो इसने फाइनली लिख दिया कि चंडीगढ़ गया मैं अपनी शॉपिंग के लिए।
<coughs> अच्छा फिर अपने टरू सब्सक्राइबर से हमेशा टाइम टू टाइम हेल्प मांगी जाती है। तो बग्गे मामा ने भी पूछ लिया कि आज मैं चंडीगढ़ जाऊंगा शॉपिंग करने अपने आउटफिट के लिए, आप लोग मुझे बताइए। वैसे तो जो मेरी सिस्टर है, दोनों सिस्टर्स के नाम लिए गए, एक चाय की दीवानी और एक जो छुटकन्नी जिज्जी है और आंचल, ये तीनों हैं चूज़ करने के लिए। लेकिन हमेशा से मैं आपकी भी एडवाइस मांगता हूँ। अब भाई ट्रू वालों को थोड़ी वो करेंगे, दुखी करेंगे, तो टरू वालों से भी पूछा गया कि क्या रहेगा आउटफिट पहनने के लिए। देखो बग्गा मामा, क्लियर कट बात यह कि तुम लोग को करना वही है अपनी मर्जी की, लेकिन टरू वालों को तुम लोग दाना डालते रहते हो टाइम टू टाइम, है ना, कि आप लोग बताओ कैसी पहननी है। इसने पहले भी, अगर आप लोग को याद होगा, अभी जब ये आउटफिट लेने गया था, कह रहा था कि हम लोग आपको बाद में ही दिखाएंगे, लेकिन हाँ आप लोग हमें सजेस्ट करो, सजेशंस मांगते हैं लेकिन फॉलो नहीं करनी होती। फिर वहाँ पे ये एकदम से नेक्स्ट डे गए हैं, आ, मतलब दिखा रहे हैं कि हम शॉपिंग करने जा रहे हैं। आ, मम्मी जी आ, सिर पे चुन्नी बांध के बैठी हैं, बैंगन वैंगन काट रही हैं और ये सीधे बस में दिखे हैं। तो ये चंडीगढ़ पहुंच चुके हैं सेक्टर सत्रह, तो वहाँ पे आ गए हैं और ये सूट का कपड़ा देख रहे हैं और कह रहे थे कि आज मैं यहाँ पे देखो अभी तो दिन में ऐसे, लेकिन रात में बहुत रौनकें लगती है सेक्टर सतारह के मार्केट में। और यहाँ से मैं आज अपने सूट का कपड़ा देखने आया हूँ, कपड़ा भी दिखाया है सूट का, तो कह रहे थे कि यहाँ से शॉपिंग कर लूँगा। और फिर वहाँ से आ, मतलब ई रिक्शे में भी पहुँचे ये बस से, बस की फिर ई रिक्शा पहुँचे, ई रिक्शे में आए हैं। और यहाँ से शॉपिंग करने के बाद अब ये जाएंगे सेक्टर फोर्टी थ्री, फिर वहाँ पे जाके इनको भूख लग रही तो कुछ खाएंगे और फिर सेक्टर फोर्टी थ्री से ठीक है बस पकड़ के सीधे हिमाचल पहुँच जाएंगे। तो इस तरह से इन्होंने किया है, वहाँ की इन्होंने बस स्टॉप पे कवर किया है, शूटिंग वगैरह करी है, रिकॉर्ड किया है और सीधे वहाँ से पहुँच गए हैं फिर अपने घर। और घर में आते ही बता भी रहे हैं कि मैं इतने बजे तक पहुँच गया, <clears throat> शाम को पहुँच गए हैं ये साढ़े छः बजे तक, और बता रहे थे कि मैंने वहाँ से बस पकड़ ली थी और सेक्टर फोर्टी थ्री से हिमाचल के लिए। और बस का भी इन्होंने थोड़ा बहुत व्यू दिखाया, लेकिन लेकिन बीच रास्ते में बारह सिंगा आ गया था बस के आगे और उसको चोट भी लगी थी, लेकिन वो बेचारा डर गया था, वो इस तरह से भागता हुआ फिर जा रहा था। लेकिन लोगों को मतलब किसी को उसकी जान की नहीं थी, मेरे को तो उसकी जान की पड़ी हुई थी, अरे बेचारे को चोट तो नहीं लगी लगी कहीं, लेकिन वो सीधे बच गया, लेकिन वो भागता हुआ जंगल में चला गया। तो कुछ इस प्रकार से इनका वीडियो आया है बग्गा मामा का। और इस तरह से title title चेंज कर रहे हैं तीनों भाई बहन। बड़कन्नी ने कल गोल्ड की झूठी स्टोरी सुनाई, ठीक है। अभी प्रीतो जिच्ची शॉपिंग करेंगी, इसके बाद शॉपिंग पे आएंगी। बग्गा मामा की शॉपिंग शुरू हो गई है। अभी मुझे समझ नहीं आता कि शॉपिंग करनी थी, पहले तो इन्होंने बोल दिया था, छुटकन्नी वहाँ पे कह रही है कि हम लोग नवरात्रों में करेंगे, श्राद्ध में शॉपिंग नहीं करते करेंगे, लेकिन बग्गा मामा से रुका नहीं जा रहा। बग्गा मामा श्राद्ध में ही शॉपिंग कर रहा है और फिर title इस तरह डाल दिया कि हम लोग अगले साल श्राद्ध करेंगे, इस साल क्योंकि शुभ काम है, अब शुभ काम हम कर सकते हैं। तो क्या कंटेंट इतना है कि ये लोग कंटेंट की वजह से श्राद्ध तक को नहीं मान रहे गाइस। आप ये देखो कि शादी की शॉपिंग नवरात्रों में करते हैं और शुभ होता है ना, हर हर फैमिली के लिए अच्छा होता है, लेकिन इन्होंने इस चीज़ के लिए ये भी कह दिया कि श्राद्ध हम अगले साल करेंगे, इस साल शुभ काम है इसलिए नहीं करेंगे। चलो इनकी रीजंस हो सकते हैं। बाकी उधर अंकुश का अगर मैं वीडियो देखूं, अंकुश ने भी क्लिक बेट किया है भयंकर ज़बरदस्त। हाँ, अंकुश ने क्या title डाला था, अंकुश का जो वीडियो आया है उसमें था आज व्लॉग नहीं आएगा, क्लिक बेट है। अरे भैया ये क्या बात है, मतलब व्लॉग भी डाल रहे हो और कुल मिला के कितने का नौ मिनट ट्वेंटी सेवन सेकेंड्स का वीडियो भी डाला है और ये बोल दिया कि क्लिक बेट है, व्लॉग नहीं आएगा। तो इसमें अंदर इन्होंने बताया है कि आज मेरा मन नहीं था, लेकिन ये वहीं पे जहाँ पहाड़ों पे जाते हैं, जो इनका बहुत अच्छा पॉइंट है, वहाँ पे गए हैं, दिखा रहे हैं और आप लोगों को लगेगा। फिर किसी इन्होंने एक फ्रेंड से भी मिलवाया वहाँ पे, आज मेरा मन था थोड़ा चेंज करने के लिए आ गया यहाँ पे, और आप लोगों को भी लगेगा ये कैसा व्लॉग है, जब व्लॉग है तो तुमने ये क्यों डाला है। और फिर घर पे आके भी मम्मी से मिलवा रहे हैं, मम्मी के चैनल पे, मम्मी की रसोई पे। आई थिंक वो मोनेटाइज हो गया है, उस पर मुझे ऐड दिख गया, तो कंग्रेचुलेशंस आंटी जी फॉर मोनेटाइजेशन। और वहाँ पे भी कोई रेसिपी बनेगी वो आपको उस चैनल पे ही दिखेगी। लेकिन कहीं ना कहीं मम्मी जी इनके लिए बना रही हैं चावल, तो ये कह रहे थे कि चावल मुझे बहुत पसंद है, मैं बनाना सीख जाता हूँ, लेकिन आंटी जी के प्रोसेस से भी आज ये दिखा रहे थे किस तरह चावल बनते हैं। और कड़ी चावल इन्होंने खाया, ठीक है। और फिर कहते कि लोग ये भी कहेंगे कि पहले मैं कहता हूँ मेरे को भूख नहीं है, भूख नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने खा लिया। मैं कह रहा था कि ये व्लॉग नहीं आएगा, फिर भी ये व्लॉग आ गया। तो ये इस तरह की बात करेंगे लोग। और पीछे से आंटी जी भी कह रही थी आ, कि वही कैमरे वगैरह का भी समझा रहे थे आंटी जी को। और इस तरह का इनका वीडियो है, क्लिक बेट क्लिक बेट चल रहा है दोस्तों, कहीं title बदले जा रहे हैं। कुल मिला के ये था आज बग्गे मामा की वीडियो में, ठीक है। शॉपिंग शादी की स्टार्ट कर दी गई है, श्राद्ध होंगे नहीं, अगले साल हम करेंगे श्राद्ध। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो कर दो लाइक शेयर सब्सक्राइब। बड़कन्नी का वीडियो आएगा तो हम भी आ जाएंगे। असल में हम भी अब इन लोगों से हो गए हैं बहुत ज़्यादा परेशान, बहुत ही ज़्यादा परेशान। इतना झूठ बोलो यार, झूठ बोलना चाहिए लेकिन इतना भयंकर झूठ बोलते हैं ये लोग, मतलब क्या ही बोलें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, वैसे इनके टरू वाले तो बोल रहे हैं बग्गा उसको, बग्गा मामा को अगले साल स्माइल भी कर रहे हैं, मतलब वो कहीं ना कहीं ये भी दिखाना चाह रहे हैं, वो समझ गए हैं कि उसका ही जवाब दिया जा रहा है, लेकिन फिर title बदल दिया जाता है। ये तीनों भाई बहन कर रहे हैं इस टाइम, ठीक है। चलो फ्रेंड्स, कभी गड्ढे की बात करते हैं, गड्ढा गड्ढा करेंगे, हैं, मतलब इस तरह के गंदे गंदे title डालो। उधर बड़कन्नी को जब समझ में आ गया ससुराल के टॉपिक पे लेके आ, अब रोज़ ससुराल का ही टॉपिक लाएंगी, चाहे ससुराल जाके रहेंगी नहीं, लेकिन ससुराल का टॉपिक ज़रूर लाएंगी और टरू वालों को मूर्ख बनाएंगी। चलो कोई बात नहीं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. और जाने से पहले येस, थैंक यू सारे सब्सक्राइबर्स को जो लोग मुझे बहुत सारा प्यार दे रहे हैं। Thank you so much, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।